हिमाचल परदीश के शिमला जिला के तहत रामपुर में सरकार के सक्त निर्देशों के बाद भी बाहरे परदेशों से आ रहे हैं लोगों को होम कॉरिंटीन के लिए पशों से भी वत्र सिती में रहना पड़ रहा है जो किरायदार लोकडाउन वी अपने घर चले गए थे आपसे तालमेल की कमी से कॉरिंटीन होने बालों की पेज़िग्या बढ़ रही हैं बर्तमान में दतनगर नामक्सान में बारे राजो से आने बाले लोगों को बसी से दूर नधी किनारे बिरान खंडर नुमा अस्थाई पशुशालाओं में कॉरिंटीन के जा रहा है सुव पहली भी बहार से, आने बालों को यहीं कॉरेंट्इन किया जाता रहा है। इन खंड्रों में बकायादल स्वास्त्रफाश की ओड़ से, होम कॉरेंट्इन का बोड़ भी दरवाजे पर चिपका दिया जाता है। अपनों से संबाद करना हो तो मुबाइल चार्ज विवस्ता ना होने से संपर्ट नहीं होता ऐसे में हॉम कॉरिंटीन के नाम पर लोग काला पानी बाली सजा भुगतने पर मजबूर हैं कॉरिंटीन किये गए लोग चाहते हैं कि उन्होंने तो जैसे तैसे समय निकाला बबिशे में ऐसी स्तिती किसी और को ना देखनी पड़े यूपी बिजनोर से आये गजराम सिंग ने बताये कि भी यहां मजदूरी करते हैं लोगडाउन के दरान बिग घर गए थे अब बहां से हम पास बना कर यहां आए हैं हमें यहां कॉरिंटीन किया गया है लेकिन ऐसी जगा रखा गया जहां नदी किनारे जानबर भी नहीं रह सकते हैं सांप का खत्रा है पीने का पानी नहीं मिल रहा है खाने की भी दिक्कत है यहां आगे पशु मरने के बाद सर रहे हैं बेजिर्ज के यहां किरायदा थे उन्होंने पहले तो आने के लिए कहा लेकिन अब बे फोन नहीं उठा रहे हैं मेरे नाम कजराम सिंग है मैं यूपी जिला विजनोर से आया हूँ यहां मज़्दूरी करता हूँ हम वहां सर पास बनवा के यहां तक आए यहां सर हमें कॉरंटीन किया गया तो यहां पर सर ऐसी जगे रखता जा रहा है कि नती के किनादे टंकर सर्ड़े हैं इसमें जानवर में तो bिने रहेंगे साफ सलिंडे का डर हैं लिक्चे सोरे है पीने का पानी हमें तिल में नीड आगा पानी आतिन में एक दौ आख मिल्या फानी नियुक्त है और घुड परेशान है हम बहुत पुरी तरह तरह अकर पहुर पारा तो उसने क्या बोला सर उन्हों ने पह यूपी बिजनोर से आय संजे शिरिवास्तव ने बताए कि बेमज़ूरी का काम दतनगर में करते थे खरजाने के बाद बापिस की अब अनुमती मिली है गाउं से निकलने के बाद रास्ते में भी उनकी सारे नियमा अनुसार चांच हुई और जब ये रामपुर आये तो उन्होंने पुलिस से संपर किया तो यहां भेजा गया 27 तारी को यहां पहुंचे रात को जड़क में खड़े थी तो किसी ने हमें यहां ठहरा दिया हमारे मवाइल सुच ओफ हैं और ना हम घर बात कर सकते हैं ना ही यहां पर पानी है ना बिजली और ना ही खाने की बिवस्ता है संजे स्रीवास्ता अधिश्ता स्रीवास्ता अधिंट रामपूर दिस्टिक विजनोर का रहने वाला उप्र यहां काम करते हैं मजदूरी का उसी चकर में आगे सर वहां से पास बनवा के आई थे पहले सर पॉंटा कहुचे, पॉंटा में थर्मली स्क्रींग हुई, उसके बाद पुलिस वारों ने सब नमर उमबर लिया हमारा अधार काड़ का, उसके बाद उन्होंने कहा कि रामपुर जब जब चाहोगे, पताया हुन्हें अटरस पूरा दिया, सही अटरस अपना न, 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 हुआ हरा मिरा न, न, इसके बाद उन्होंने जो है, रामपुर का सर ला, कि रामपुर की ठाने मिल लेना मिलेना, न, थीके सर पुरंटाइन, तो हम हो जाएंगे, पिर जब नहान पहुचे सर नहान महीं, साप का, साफ का, पोन पहुच गया था ता हमारे पास, न, परद्धान मैटम का इपोन पहुंचे था, सर फिर आगे हम रात में लगतों नो दस पुजी करीब पहुंचे साथ तारिक में आपके बहारी सर यहीं खड़े हो गए थे, सोगे यह सर आये, नहीं से मिले, यह है और सर ऐसे में रह रहे हैं ना पानी है ना लाइट है सर ना कु अजे कुमार बिजनोर से आय ब्यक्ति ने बताय कि बे दो दिन से भूगे थे, दो रोज बाद रात को ग्यारा बजे खाना बनाए किसी ने उन्हें खाने के लिए राशन दिया, बहुत दिक्कत हो रही है, ना लाइट है ना बिजली है, रात को नीन नहीं आ रही है, मच्छर सोने नहीं देते, रात को बाहर बैट बैट कर, दिन निकाल रहे हैं, फोन भी नहीं कर सकते, बच्चे भी इंतजार कर रहे कर रहे हैं? दतनगर निवासी मोहन चिंग ने बताय कि सामने जो खंडर नुमा पशुशाला है यहां पर बाहर से आने बाले लोगों को कुरेंटिन किया जा रहा है सरकार की ओर से हॉम कॉरेंटिन का बोर्ड लगाय जाता है उसके बाद उनके खाने पीने रहने के लिए कोई नहीं पूछता है हाल ही में रखे गए लोगों को उन्होंने स्वयम खाने पीने की यह था सामर्थ्य दिवस्ता कर रहे हैं पहले भी ऐसी ही स्थिती थी पर्षासन को देखते हुए पर्षासन अंगे सब कुछ देखा तो यहां के स्क्यास्तिती है इनको यह पर रख गया बार से आये हैं तो यह तो हमारे फ्रदान जी इनको थोड़ा सा कॉपलिट किया है और हम लोग आए, इनको ने रखा, जैसे परशासन को बोला, तो ये कहने हम के हेल्थ गेर आड़े आए, इनने बोर्ड लगा दिया, इसके बाद ये नहीं देखा, कि इन लोगों को खाना, पीना, पाने की नुबस तक कौन करें, इस दिस्तिती नाजो के यहां की, परशासन क ततनगर पंचायत की बाद सदस्य, पूरम ठाको ने बताए कि यहां पर कुछ मजदूर रखे हैं, उनकी सरकार की और से कोई विवस्ता नहीं है, स्वास्तिव वागबाले आए और उनने कॉरिंटीन का बोर्ड चिपका दिया, अब किसी ने ये नहीं देखा कि उनका 14 दिन ये रहने लाइक स्थान नहीं है, इससे पहले भी यहां इसे तरह आदमी रखे गए थे तो ये फिर किसके जिम्मेबारी बनती है, पंचायत लेबल पर हम क्या कर सकते हैं, अब ये कोई रखने की जगत हो है नहीं है, आपने को खूद क्या हाले नहीं होते है, तैसिलदार रामपुर विपिन ठाकुर ने बताया कि राजे सरकार द्वारा पहले भी निर्देश च जिम्मेबारी होगी हॉम कॉरिंटीन के जो दिशा निर्देश हैं उनका अनुपालन हो, इसके बाद भी कोई अवश्यक्ता हो तो बेल लिकित रूप से एस्टियम आफिस में अपना पक्ष रख सकते हैं, उनने कहा कि दतनगर का मामला उनके ध्यान में आया है और चांच क जाये की के ओडर दिये जाते हैं, उनकी जो जिम्मेवारी है वो पंचायत स्तर पर पंचायत पर धानूगी है, कि उनकी जो मूल भूत्ष विदाये हैं या उनके लिए टोइने विवस्ता है, खाने की विवस्ता है, वो जो है पंचायत अपने लेबल पर करें, फिर भी अगर किसी पंचाइद को इस तरह की कोई प्रावलम आती है तो इसको लिखे तो में अस्दियूम का रेले में सुचित करना चाहिए ताकि प्रशासन उसका सेव कर सको